लोकसभा चुनाव के लिए भाजपा ने अपने उम्मीदवारों की एक और सूची जारी कर दी है। सूची में सात उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है। इसमें महाराष्ट्र की एक लोकसभा सीट के अलावा पंजाब की तीन, उत्तर प्रदेश की दो और पश्चिम बंगाल की एक सीट पर उम्मीदवार उतारा गया है। सूची के मुताबिक पंजाब में खडूर साहिब से मंजीत सिंह मन्ना मियाविंड, होशियारपुर अजा से अनीता सोम प्रकाश और बठिंडा से परमपाल कौर सिद्धू को टिकट दिया गया है। आपको बता दें कि सूची में पंजाब की तीन लोकसभा सीट के लिए भी उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है। बठिंडा सीट से पार्टी ने पूर्व आईएएस परमपाल कौर सिद्धू को अपना उम्मीदवार बनाया है। सिद्धू ने हाल ही में इस्तीफा देकर भाजपा का दामन थामा था। उनके इस्तीफे को लेकर विवाद भी हुआ था, जब पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा था कि अब तक उनका इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ है, ऐसे में वह किसी पार्टी में शामिल नहीं हो सकते। परमपाल कौर सिद्धू अकाली नेता सिकंदर सिंह मल्लुका की बहू हैं। बठिंडा में उनका मुकाबला अकाली दल की हरसिमरत कौर बादल से हो सकता है। 2019 में हरसिमरत यहां से जीती थी। आम आदमी पार्टी ने बठिंडा से गुरमीत सिंह खुड्डिया को अपना उम्मीदवार बनाया है। वहीं कांग्रेस की ओर से जीत मोहिंदर सिंह सिद्धू मैदान में है। इसके साथ ही होशियारपुर सीट से पार्टी ने मौजूदा सांसद सोम प्रकाश का टिकट काटकर उनकी पत्नी अनीता सोम प्रकाश को उम्मीदवार बनाया है। सोम प्रकाश फिलहाल मोदी सरकार में वाणिज्य एवं उद्योग राज्य मंत्री हैं। इसी तरह खडूर साहिब सीट से पार्टी ने मंजीत सिंह मन्ना मियाविंड को उम्मीदवार बनाया है। मन्ना 2022 के विधानसभा चुनाव में अमृतसर जिले की बाबा बालक सुरक्षित सीट से लड़े थे। हालांकि उन्हें कांग्रेस के दलवीर सिंह टोंग से हार का सामना करना पड़ा था। मन्ना पहले अकाली दल में भी रह चुके हैं। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।